विद्यार्थी मित्रों आज का टोपिक अपना है विर्तिगत पूर्ति और बाजार पूर्ति तो अब यहां देखिए कोई एक उत्पादक या पीड़ी के दौरा कोई भी चीजवस्तो अलग-अलग कीमत पर बाजार में बेचने की तयारी बताई जाए तो उसे करते हैं विर विद्यार्थी में कोई एक उत्पादक या कोई एक ब्यापारी या पीड़ी रहता है और वो किसी भी चीज़ को अलग-अलग कीमत पर बेचने की बाजार में तयारी बताता है तो उसे हम कहते हैं विद्यार्थी अब बाजार पूर्ति क्या है तो किसी निश्य समय में अन माड बाजार में बेचनी की तैयारी दर्साई क्या है उसे कहते हैं बाजार पूर्ती इसको हम आकृति और अनसूची के द्वारा समझेंगे यहां हमने देखों अनसूची बनाया है एक वस्तु की कीमत रुपए में है 10 रुपया 20 रुपया 30 रुपया 40 रुपया और 50 रुप पादकों का पूर्ती लिया हुआ है एक पादक 10 रुपया पर 85 काई पूर्ती करने को तयार है और 20 पर 60, 30 पर 70, 40 पर 80 और 50 पर 90 पूर्ती करने को तयार है 20 पादक जो है 10 पर 40, 20 पर 50, 30 पर 60 और 40 पर 70 और 50 पर 80 पर 80 काई पूर्ती करने को तयार है सिर्थ पादक जो है गो 10 पर 30 और 20 पर 40 तीस पर 50 और 40 पर 60 और 50 पर 70 इकाई पूर्थी करने को तयार है आप देख रहे हैं मांका नहीं लागू पड़ रहा है जैचे जैसे कीमत बढ़ रही है वैसे वैसे सभी पादक अपनी पूर्थी बढ़ाने को तयार है तो सिर्दा संबन दिखाई दे रहा है आपको अब बजार पूर्थी के लिए हम क्या करेंगे ये तीनों पादकों को जोड़ लेंगे A, B और C तो यहाँ पर बाजार पूर्ती यानि A की पूर्ती, B की पूर्ती और C की पूर्ती तीनों की पूर्ती साथ मिले लेंगे तो यह देखिए 10 ही काई पर कुल पूर्ती हो गई 50, 40, 30 कुल मिला कितना हो गया 120 हो गया और 20 रुपए पर 60, 50, 40 इस तीनों मिला कितना हो गया 150 हो गया उसी तरह से 30 रुपए पर 70, 60 और 50 मिला कितना हो गया 180 ही हो गया और 40 रुपए पर तीनों को मिला के 80, 70, 70 तीनों को मिला के 210 ही हो गयी और 50 रुपए कीमत पर तीनों को 90, 80 और 70 मिला करके 240 ही हो गयी तो ये जो अंतिम है ये बाजार की पूर्ती माना जाएगा, ये बाजार पूर्ती है, ये रधिकत पूर्ती है, ये B की बेदिकत पूर्ती है, C की बेदिकत पूर्ती है, लेकिन ये बाजार पूर्ती है, अब हम क्या करेंगे, इस अनुसूजी पर से एक ही आलेख रेखा में तेन वेक्प्तियों या तीन उत्पादकूं की पूर्थी दर्सादेंगे और बाजार पूर्ती को भी दर्सादेंगे तो आपको एक ही आलेख में सारी चीज़े आजाएंगी तो देखिए हमने यहां पर आलेख रेखा बनाया है यहाँ पर वस्तु की कीमत है आप देख रहे हैं 10 से लेकर 50 तक है तो 10 रुपए तक से लेकर 50 रुपए तक उसके बाद पूर्ती है तो पूर्ती यहाँ पर है maximum जो है 240 है और minimum इसके अंदर आपको पूर्ती है तुब कितनी है तो मालो 30 है यहाँ पर तो हमने यहाँ पर क्या किया है 20 हिगाई के लिए है 40 तो 40 हिगाई की एक बराबर 40 हिगाई माना है तो 40, फिर 40, 80, फिर 80 में 40 जोड़ा 120 120 में 40 जोड़ा 160 160 में 40 जोड़ा 200 200 में 40 जोड़ा 240 ऐसे हमने 40-40 का जो है अंदर रख करके हमने यहां पर जो है वस्तु की पूर्ती एकाई में लिया है और अब उसके बाद हम आलेक बनाएंगे पहले उत्पादक एका दस रूपय पर पचास ही काई यह देखिए दस रूपय पर और इसकी देखों पचास ही काई लगबर चालिस के बाद यह पचास ही काई आएगी ठीक है इसी तरह से बीस रूपय पर साथ ही काई है तो यह बीस रूपया है और यह चालिस पचास है यहां लगबर यहां पर ऐसी से पहले, यह दो सत्तरी आई आ गया, 40 पर उसके बाद दिया है 80, तो ऑसी यां दिया है तो 40 पर ऐसी हो गया, और 50 पर 90 है तो 80 से थोड़ा सा आगे, तो यह हो गया 80, तो इस तरह आम ने उसको पूर्तिरेखा बनाया, तो ये उत्पादक एक ही पूर्त रेखा हुई इसको क्या कहेंगे व्यक्तिकत पूर्त रेखा कहेंगे इसी तरह हम B का बना लेंगे 10 रूपए पर 40 तो ये देखिए 10 रूपए पर 40 ये रहा और उसी तरह से 20 रूपए पर इसका कितना है तो ये है 50 तो 20 पर 50 यानि 40 से एक अ 70 ऐसे बनाएंगे इसको और लाष्ट में 50 पर 80 है कि देखिए 50 पर 80 है किस तरह इसको हमने मिला दिया तो भी उत्पादक का जो है पूर्तिरिखा तयार हो गई और यहजिए क्या है व्यक्तिगत पूर्तिरिखा कही जाईगी अब सी का बनाएंगे तो दस रूपए पर कितनी क काई यह देखिए 10 रुपए पर 30 यानी 40 से थोड़ा इदर के 30 ही काई यह रहा इसी तरह से 20 पर लिया हमने तो 20 पर इसका 40 ही काई यह है 20 पर 40 खेला है तो आप इस तरह इसको बना सकते हैं 30 है तो 30 पर आपने कितना लिया 30 भाओ पर 15 ही काई तो 40 से थोड़ा इदर यह 50 ही काई ठीक है इस तरह 40 है तो 40 पर लिया 60 तो 50 60 है यहां पन बगाएगा यह बना दिया और उसी तरह से यहां पर 50 पर इसका है 70 ही काई 70 जनी 80 से पहले यह यह काई आदे और इस तरह हमने इसको बना दिया, तो C जो है, C की पूर्तिरेखा बन गई, और B व्यक्तिकत पूर्तिरेखा है तो तीनों उत्पातकों का हमने क्या बना दिया, व्यक्तिकत पूर्तिरेखा बना दिया, A, B और C, ये तीनों का कत्यार हो गया और अब इस पर से हम कि बाजार की पूर्ति क्या है तो हम देखेंगे 10 हीकाई पर 120 है तो 120 यानि यह रहा देखिए 10 हीकाई पर 120 उसके बाद 10 रूपए पर 120 20 रूपए पर 150 150 यानि 160 से थोड़ा इधर 12 साइड में यह देखिए 20 रूपए पर 30 रूपए पर 180 180 निया है तो यहां पर 160 के बाद 170 180 लगबग यहां पर 180 आएगा तो यह देखिए यहां पर बना दिया और फिर उसके बाद है 40 पर 210 तो 210 यानि 200 के बाद लगबग एक एक आया के दाई तरह बढ़ेंगे तो लगबग यहां पर आएगा और अंत में आता है 50 पर है रूपए पर 240 ही तो 50 पर यह 240 ही और इस तरह हमने सारे बिंदों को जोड़ दिया ते हमारी बन गई बाजार पूर्ती रेखा बन गई तो विद्यार्थि मृत्रों इस तरह से हमने यहां पर व्यद्धियत पूर्ती और बाजा बाजार पूर्ती के लिए बनाएए और चाहें आप एक ही आलेगरेखा पर सब को बना सकते हैं एक साथ तो इस तरह से आप सम्झा दे सकते हैं इसके अंदर की विद्धियत पूर्ती क्या है और बाजार पूर्ती क्या है इस पर से निसकर्स निकालेंगे तो निसकर्स आए कि प्रतेक विर्तिगत रेखा धन धाल वाली है देखिए सभी धन डाल वाली है यह नीचे से उपर की और जा रही देखिए सभी तो इस तरह से धन धाल वाली है और दूसरा विर्तिगत पूर्तिरेखा से बाजार पूर्तिरेखा का धाल कम है तो देखिए यहां पर इसका धा तो इसको समझा कर सकते हैं तो अपना एक प्रस्टे में पूर्त के नियम के अपौद, जैसा कि हम जानते हैं कि वस्तू की कीमत बढ़े तो वस्तू के पूर्ती में विस्तार होता है और घटे तो पूर्ती में संगुचन होता है यानि पूर्ति और कीमत में सीधा संबंध है लेकिन कुछ ऐसी बस्तुएं हैं कि जिन पर पूर्ति का नियम लागू नहीं पड़ता है तो ऐसे अपवात कौन से हैं वो देखते हैं तो यहाँ पर आप देखिए जैसे दुर्लव बस्तुएं हैं तो दुर्लव बस्तुएं हैं तो इनकी अगर कीमत बढ़ जाए तो भी इसका पूर्ति बढ़ाना संब्भव नहीं है क्यों? क्योंकि यह बस्तुएं मिलेंगी नहीं तो यह बस्तुएं जो मिलेंगी नहीं तो इसका पूर्ति कैसे बढ़ेगा? यानि यहां पर पूर्थ के अनिम लगू नहीं पड़ेगा जैसे कि प्राचीन काल के सिक्के अब यहां चाहे जितने सिक्के आप प्राचीन काल के लओ ऐसा मुश्किल है असंभव है प्राचीन काल के कलाकृतियां प्राचीन काल की पुस्तत की मूल हस्प्रत जैसे रामा है म भारत है गीता है जो मुल हस्पत लिखा गया है वो दुर्लव है नहीं मिल पाएगा उसके बाद प्राचीन मूर्तियां तो यह सारी चीज़े जो हैं यह बजार में दुर्लव हैं इसको कितनी भी कीमत बढ़ जाए इसके पूर्ति बढ़ाई जा सकती नहीं है क्योंकि पूर्ति के नियम लागू नहीं पड़ते हैं भले सभी धाणाएं आप उसके लगा के देख लें तो कीमत बढ़ने पर भी पूर्ति बढ़ाई जा सकती नहीं है दुसरा है नास्वान बस्तुएं नास्वान बस्तुएं जो है उनको लंबे समय तक इस्टोर करना या लंबे समय तक संग्रा करना मुश्किल है तो जो लंबे समय तक उनको संग्रा नहीं कर सकते हैं तो फिर ऐसी बस्तुओं को हम पूर्ति के साथ या पूर्ति के नियम के साथ नहीं जोर सकते हैं जैसे दूद है या दूद की बनी अनिकोई बनावट है हरी सब्जियां है मांस है अंडे हैं मचली हैं पके हुए फल हैं फोड हैं इन सब को ज्यादा समय तक नहीं रह सकते हैं जैसे कि अभी टेक्नोलोजी का विकासु हो गया है तो बड़े-बड़ इस्टोरेज बने हुए हैं इनको इस्टोर करने के लिए कोल्ड इस्टोरेज बने हुए हैं फिर भी ऐसी कंडिशन में हम कर सकते हैं कि नास्वंद बस्तु हैं इनको संग्रा करने में मुश्किल होने की वज़ा से पूर्द के नियम इन पर सही रंग से लागू नहीं पड करता है तिस तरह से आप पूर्थ के नियम के अपवाद में दो बस्तु बताएंगे एक दूरलब बस्तु हैं जो बजार के अंदर अपराप्य हों या मिलने में मुश्किल हों दूसरी नास्वान बस्तु हैं जो जल्दे से नश्र हो जाते हों जिनको लंबे समझ तरह रखान कहा जाता है विद्यार्ति मित्रों आज के वीडियो में अपना दो टूपिक व्यक्तिकत पूर्थी और बाजार पूर्थी और पूर्थ के नियम के अपवाद यह हमने आपको चर्चा किया और अगले वीडियो में हम नए टूपिक के साथ मिलेंगे धन्यवाद